Dear students, welcome back. स्वागत है आपका Pol Sc Help में। आज हम चर्चा कर रहे हैं Brahmanic vs Shramanic traditions पे, पर्टिकुलरली कैसे ये दोनों ट्रेडिशंस मिलके हिंदू Political Thought को बनाते हैं, कैसे इसकी सिंथेसिस से एक सिंक्रेटिक जो है हिंदू Political Thought निकल के आती है। उससे पहले जबकि इस्लाम इंडिया में आया, उसके बाद तो एक अलग तरह की फिर Syncretism होती है जो कि Hindu and Islamic Political Thought का सम्मिश्रण या सिंथेसिस होती है, उसके पहले 8वीं शताब्दी के पहले, सो एंशिएंट इंडिया में कह सकते हैं। ये वर्चुअली एक तरह का लास्ट टॉपिक है। इसके बाद एक और वीडियो बनाएंगे और यहाँ पे मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि मैं कोशिश करूंगा कि एक डेढ़ महीने जो एग्जामिनेशन के पहले बचे हुए हैं उसमें एक exam note guide sort of online उसको पब्लिश करने की कोशिश करेंगे हम लोग, जिसमें कि uh, सारे वीडियो के पीडीएफ होंगे, उसमें नोट्स होंगे, उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों ही रहेंगे, उसके सब्जेक्टिव के आंसर टेम्पलेट टेम्पलेट रहेंगे जो मेरे कई वीडियो में आपने देखा होगा। आपको आंसर लिखने में वो हेल्प करेंगे पूरी तरह से, आंसर लाइन बाय लाइन होने की जरूरत नहीं है, और कैसे एक अच्छा आंसर लिख सकें उस पर टिप्स और ट्रिक्स भी होंगे। तो एक तरह का गाइड बनाने की कोशिश है पास्ट ईयर्स के क्वेश्चन को भी लेते हुए, जो आप पढ़ते हैं कि ten years question type of, तो वो एक ईमानदार कोशिश करेंगे, होप कि आपको उससे एग्जामिनेशन में फायदा होगा। So let us begin this Brahmanic and Shramanic traditions, syncretism in Hindu political thought. इस वीडियो में हम सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे कि Shramanic ट्रेडिशंस के मायने क्या होते हैं, उसमें किस-किस प्रकार के ट्रेडिशंस आते हैं, उसकी एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन। फिर हम लोग देखेंगे कि Brahmanic ट्रेडिशन से Shramanic ट्रेडिशन कैसे अलग है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से समझना। दोनों ही मिलकर के हिंदू Political Thought को बनाते हैं, एक सिंथेसिस है। तो यहाँ पे हम उन दोनों के डिफरेंस को समझने की कोशिश करेंगे। फिर Political Thought पे आएंगे। ये जो डिफरेंस है वो जनरली एक ओवरऑल होगा, जिसको आप कह सकते हैं spiritual and socio religious difference, philosophical difference. लेकिन चूंकि हमारा फोकस Political Thought है तो फिर हम कंपेयर एंड कंट्रास्ट करेंगे political thoughts of Brahmanic and Shramanic traditions पे, जिसपे हमारा फोकस होना चाहिए। फिर हम इस डिस्कशन को सम अप करेंगे और लास्ट में मैं थोड़ा रिवर्स कर रहा हूं, पास्ट ईयर्स के क्वेश्चन पे डिस्कशन हम करेंगे इस टॉपिक पे जो पूछे गए हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी से मैंने लिए हैं। सो let us begin. तो आइए समझने की कोशिश करें कि Shramanic ट्रेडिशन जो एंशिएंट इंडिया में इवॉल्व हुई ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन से सेपरेट, वो क्या थे, उसमें क्या-क्या तत्व आते थे, कौन-कौन से सेक्ट या कौन-कौन से रिलीजन फिर उसके अंदर में आते हैं। तो ये जो वर्ड है Shramanic, वो रूट वर्ड जो है संस्कृत में श्रम से निकला है। श्रम मतलब मेहनत करना, लेबर करना। ये शायद इसलिए हुआ होगा कि Shramanic ट्रेडिशन के जो जो फॉलोअर थे वो बहुत ज्यादा भटकते थे, वो मेंडिकेंट थे, साधु थे, तपस्या करते थे, काफी मेहनत करते थे अपने मेडिटेशन में, इसके चलते शायद आया होगा। ये एक अल्टरनेट सोशियो स्पिरिचुअल ट्रेडिशंस था जो कि मेन स्ट्रीम हिंदुइज्म से अलग होकर के निकला, एक तरह से उसके रिएक्शन में और या कह सकते हैं उसको रिफॉर्म करने के तौर पे निकला। हमने कबीर का देखा है, वो भी एक Shramanic ट्रेडिशन को फॉलो करते थे। इसमें जो है नाथपंथी आते हैं हिंदुइज्म में, योगा आते हैं, सिद्धा आते हैं, तांत्रिक हैं, यौगिक जिसको कह सकते हैं, योगिक एंड तांत्रिक भक्ति जो बहुत बड़ा एक मूवमेंट था जो कि Shramanic ट्रेडिशन का एक बहुत मेन स्ट्रीम पिलर बना, जिसमें कबीर भी आते हैं एंड मीराबाई एंड चैतन्य एंड सभी इसमें रामानुजा सभी आ जाते हैं। साउथ इंडिया के भी काफी भक्ति ट्रेडिशन एक लंबी रही है। देन जैनिज्म और बुद्धिज्म जो शुरुआत तो एक तरह से हिंदुइज्म के अंदर से हुए, लेकिन वो एक मेन स्ट्रीम रिलीजन के तौर पे बन गए। बुद्धिज्म तो पूरी दुनिया में फैल गया और फिर हिंदुइज्म में ही अजाविका जो है वो और लोकायुता जो चरवाक के हैं, ये सारे जो ट्रेडिशंस हैं इसको यदि एक घेरा में इनसर्कल कर दे, वैसे करना इन अनजस्टिफाइड है, तो उसको हम Shramanic ट्रेडिशन कहते हैं, जिसको आप कह सकते हैं हेट्रोडेक्स, जो ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मणिकल हिंदू ट्रेडिशन से जो भी हिंदुइज्म से निकले हुए या हिंदुइज्म के पार्ट में जो सेक्ट, डिफरेंट सेक्ट, जो ब्राह्मणिकल जो व्यवस्था थी, जो उनकी स्पिरिचुअलिज्म या रिलीजियस बिलीफ थे, उस पे जो चोट करते थे, जो सेपरेट रास्ते ले लिए थे, उनको हम Shramanic ट्रेडिशन इंडिया में कहते हैं। अब यदि आप देखें तो इसमें से जैनिज्म और बुद्धिज्म को छोड़कर सभी जो है एक तरह से हिंदू ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म में समाहित हो गए, उसमें वो एक तरह से एसिमुलेट हो गए, उसी में चले गए, उनका अलग अस्तित्व नहीं रहा। लेकिन इन दोनों का अस्तित्व रहा, जिसमें से बुद्धिज्म, जैसा मैंने आपको बताया, पूरी दुनिया में फैला हुआ रिलीजन हम जानते हैं, और जैनिज्म भी एक बहुत मेन स्ट्रीम रिलीजन के तौर पे इंडिया में अभी भी अपना वर्चस्व या अप, अपनी वजूद बनाए हुए है। तो ले दे के हम जो Shramanic ट्रेडिशन की जब इस वीडियो में बात करेंगे तो आप उसको सिनोनिमस मान सकते हैं जैनिज्म और बुद्धिज्म से। और चूंकि जैनिज्म की बहुत सेपरेट Political Thought इस टाइप से जो है नहीं है, बुद्धिज्म की कुछ ज्यादा है, तो हम बुद्धिज्म पे ही ज्यादा बात करेंगे Shramanic ट्रेडिशन के अंदर में। तो Shramanic ट्रेडिशन से मैंने आपको बताया कि they were reactions against the ritualistic, hierarchical and pompousness और external pretensions of the Brahmanic Hindu traditions, जो कि पांचवी छठी ईसा पूर्व शताब्दी शताब्दी में जब ये सब रिएक्शंस हुए तो उस समय में काफी ज्यादा वो रिजिड हो चुकी थी, उसमें रिचुअलिज्म बहुत बढ़ गया था, सेक्रीफाइस होता था, वायलेंस था, कास्ट पे बेस्ड जो है सोशल स्टेटस होता था, सब कुछ हायरार्की में समाहित था, कोई भी इक्वलिटी नहीं थी, इन इगैलिटेरियन टाइप की सोशल सिस्टम थी और उसमें एक इंडिविजुअल का रोल बहुत मिनिमल हो जाता था क्योंकि सोसाइटी को एक ऑर्गेनिक होल माना जाता था, सोसाइटी को कॉस्मिक ऑर्डर का एक पार्ट माना जाता था कि सब भगवान का बनाया हुआ है, सोसाइटी भी भगवान का बनाया हुआ है और सब धर्म से जो है होल्ड किए हुए हैं और एक इंडिविजुअल को भी अपने धर्म को निभाना है और उसका इस जन्म का जो धर्म है वो उसके जाति पे डिपेंड करता है, जो उसके पूर्व जन्म के कास्ट, पूर्व जन्म के कर्म का फल होता है। तो एक तरह से इंडिविजुअल का कोई अपना एजेंसी ही नहीं था, बेचारा एक लाचार अपने पिछले कर्म को भोगता हुआ इस जन्म के धर्म को पालन करता हुआ कसमसाता हुआ एक इंडिविजुअल था। उसके अगेंस्ट में Shramanic ट्रेडिशन उठ के खड़ा होता है, वो कास्ट सिस्टम को रिजेक्ट करता है, वो हायरार्की को रिजेक्ट करता है, वो रिचुअलिज्म को रिजेक्ट करता है, वो इंडिविजुअलिज्म और ह्यूमनिज्म को बढ़ाता है। वो कहता है कि एक इंडिविजुअल ऑटोनोमस है स्पिरिचुअल डोमेन में, वो खुद अपना साल्वेशन प्राप्त कर सकता है एक स्पिरिचुअल गुरु के अंदर में। कोई इस तरह का फॉर्मल रिलीजन, कोई मंदिर मस्जिद, इस टाइप की चीजें उसको नहीं चाहिए, वो अपने आत्मा में अंदर झांक सकता है। एक तरह का इंटीरियर रिलीजन ये Shramanic लेकर के आए, in com, in contrast to the exterior or external religious pompousness of Brahminical Hinduism. इसके चलते क्या हुआ, आप समझ सकते हैं कि उन्होंने majority of caste, particularly lower caste, Vaishya तो इनके एक मेन पिलर बन गए थे, वैश्या देन क्षत्रिया तो थे ही, क्षत्रिया, वैश्या, शूद्रास, वुमेन और तमाम तरह के इवन मलिच जिसको लोग कहते थे उस समय हिंदू जो बाहर के थे, शका, हून्स, कुषाण जो फॉरेनर थे, उन सब ने इस Shramanic ट्रेडिशन को अपनाया और इनकी फॉलोअरशिप जो है काफी बढ़ी। इससे जो है Brahminical Hinduism में भी एक इंट्रोस्पेक्शन हुआ कि कहीं हमारा ग्राउंड जो है छिन ना जाए, और उन्होंने भी कई जो ट्रेडिशंस हैं Shramanic के उसको अपने में एकोमोडेट किया, सिंथेसाइज किया, और इसके चलते जो हिंदू जो स्पिरिचुअल या ट्रेडिशंस उभर के आई वो एक तरह का सिंथेसिस थी ब्राह्मणिकल एंड Shramanic का। और जो हिंदू Political Thought भी है वो भी एक सिंक्रेटिक Political Thought बनी जिसमें कि दोनों ही आइडियाज हैं, दोनों ही ट्रेडिशंस के, Brahmanic और Shramanic के। तो ये मेन एक इंट्रोडक्शन है Shramanic ट्रेडिशन का। अब यदि थोड़े स्ट्रक्चर्ड वे में हम देखने की कोशिश करें कि Brahmanic और Shramanic ट्रेडिशंस के बीच में क्या डिफरेंसेस है ओवरऑल, ये केवल पॉलिटिकल नहीं है, स्पिरिचुअल, रिलीजियस, सोशल सभी ले लें, तो सबसे पहले जैसा मैंने आपको इंट्रोडक्शन में भी बताया कि कास्ट सिस्टम को यदि हम लें तो Brahmanic में caste system was bedrock of Brahminic Hinduism, crucial for social stability and integral part of conception of Hindu dharma. देखिए, Brahminical जो थॉट है, स्पिरिचुअल थॉट, उसमें यह है कि पूरा जो समाज है ये एक भगवान का क्रिएटेड है, जैसे कॉस्मिक ऑर्डर होती है ना, जैसे कि सूरज, चांद, तारे, सोलर सिस्टम जैसे क्रिएटेड हैं और वो अपने गति से घूम रहे हैं, उसी तरह से समाज जो है वो गॉड का क्रिएशन है और वो भी अपनी गति से घूमेगा यदि सभी धर्म का पालन करें। जो धर्म का मतलब क्या है? राइटियसनेस, ड्यूटी, आपको जो करना चाहिए वो करना, वो धर्म था। तो एक तरह का एक कॉस्मिक ऑर्डर है समाज, और इंडिविजुअल केवल उस ऑर्गेनिक होल का एक मेयर पार्ट है जो कि धर्म को फॉलो करना है। और धर्म उसका क्या है? जो उसके जाति का धर्म है। और वो जाति का धर्म कहां से आता है? जो सोशल व्यवस्था गॉड ने बनाई है वो गॉड गिवन है। और आप किसी जाति में क्यों पैदा होते हैं? क्योंकि पिछली जन्म का जो आपका कर्म है वो आपकी जाति तय करता है। तो ये समझिए किस टाइप की ये सिस्टम थी, ये आप अंदाज लगा सकते हैं। इसको Shramanic ने जो है बिल्कुल रिजेक्ट किया। इन्होंने कहा कि ये ऐसे कोई वैलिड नहीं है, गॉड का कोई क्रिएशन सोसाइटी नहीं होती है, ये ह्यूमन क्रिएशन है, इंडिविजुअल बिल्कुल बराबर है, कोई कास्ट जो है जन्म से कोई किसी कास्ट में पैदा होने से कोई जो है बड़ा या छोटा नहीं हो जाता है, अपने कर्म से होता है, इसी जन्म के कर्म से होता है, अपने वर्चू से होता है, अपने ज्ञान से होता है, अपने मेहनत से होता है। तो इन्होंने बिल्कुल सोशल हायरार्की और कास्ट सिस्टम को रिजेक्ट कर दिया। देन सेकंड था कि जो वैलिडिटी ऑफ वेदा था वो भी जो है क्रक्स है ब्राह्मणिकल हिंदू ट्रेडिशंस का, क्योंकि इस ट्रेडिशन में वेद को जो है गॉड का रिवील्ड वाणी माना जाता है। मतलब ये भगवान की वाणी है जिसको कि ऋषि मुनियों ने सुना, श्रुति, और उसको वर्बली जो है जनरेशन सेंचुरीज तक उसको बनाए रखा और फिर बाद में उसको लिखा गया, इसलिए गॉड का वचन है, ये अल्टीमेट ट्रूथ है, इससे बड़ा नॉलेज कुछ नहीं है। लेकिन Shramanic ट्रेडिशन वेदा के वैलिडिटी, ऑथोरिटी को रिजेक्ट करता है, कहता है नो, ये कोई अल्टीमेट ट्रूथ नहीं है, कोई अल्टीमेट नॉलेज नहीं है, वेदा कोई गॉड का रिविलेशन नहीं है, ये किसी ह्यूमन का क्रिएशन है, और चूंकि ह्यूमन परफेक्ट नहीं हो सकता इसलिए वेद भी परफेक्ट नहीं है। बिलीफ इन गॉड जो है कि एक साकार भगवान है, गॉड है, जो कि हमसे अलग है, किसी और ट्रांसजेंडल वर्ल्ड में है, वो सुप्रीम ज्ञाता है, सुप्रीम पावरफुल है, ओमनीसिएंट, ओमनीपोटेंट है, जिसने अपने परफेक्ट बुद्धि और नॉलेज जिसको है और उसने रचना की है पूरी दुनिया की। ये जो है ब्राह्मणिकल हिंदू का मान्यता है। Shramanic इसको काटते हैं, वो कहते हैं कि बुद्धिज्म यदि आप देखिए तो या जैनिज्म में भी कि पूरा जो दुनिया है वो एक तरह का इटर्नल नेचुरल जो पावर है, नेचर का क्रिएशन है। ऑफ कोर्स इसमें कोई ऐसा नहीं कि बिल्कुल वो नास्तिक हो जाते हैं, वो कहते हैं उसमें एक मोरल, यूनिवर्सल मोरल लॉ है जो कि एक तरह का डिवाइन है, लेकिन वो नेचर का जो है मोरल लॉ है, ना कि कोई एक इंडिविजुअल या पर्सनल गॉड का। तो ये लॉ ऑफ नेचर को मानते हैं, लॉ ऑफ नेचर को से ही मोरल लॉ भी निकलता है, वो भी मानते हैं जो कि यूनिवर्सल होता है, लेकिन ये गॉड जैसा जो हिंदुइज्म मानते हैं, ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म, उसको नकारते हैं। देन साल्वेशन जो है मोक्ष, कि आप कैसे जो है अल्टीमेट जो ब्लिस होता है उसको प्राप्त करते हैं। दोनों ही मानते हैं Brahmanic और Shramanic साल्वेशन को, लेकिन दोनों साल्वेशन अटेन करने का जो रास्ता है और उसका जो मायने है दोनों में अलग अलग है। यदि ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन में देखें तो साल्वेशन या मोक्ष क्या है? ये है freedom of the soul from cycle of birth and death to attain the highest spiritual state. मतलब कि जो आत्मा जिसमें बिलीव करती है Brahmanic Hinduism, वो उसका मानना है कि जब आत्मा परमात्मा से मिल जाता है जो अद्वैतवाद में है, या वो उस स्पिरिचुअल स्टेट को प्राप्त कर लेता है जो एकदम परफेक्ट ब्लिस का है, परफेक्ट हैप्पीनेस, कोई वहां पे सॉरो नहीं है, कोई डिजायर, कोई पैशन नहीं है, उस हाईएस्ट स्टेट को प्राप्त करना जो है वो मुक्ति है, साल्वेशन है, एक तरह का आत्मा से परमात्मा का मिलन। लेकिन Shramanic में भी वो मानते हैं कि साल्वेशन इज नथिंग बट जो आपके जो साइकिल है बर्थ और डेथ, उससे मुक्त हो जाना। लेकिन वो ये मानते हैं कि इसको आप प्राप्त कर सकते हो मेडिटेशन से, purification of speech, act, thought से, सेल्फ इल्यूमिनेशन से। अपने अंदर आपको झांकना पड़ेगा, आपको खुद को पहचानना होगा, क्योंकि आप उस नेचर का पार्ट हो जो सारी दुनिया में व्याप्त है और वो नेचर ब्लिस है। आप ब्लिस के नेचर से जो है फॉल होकर के एक ह्यूमन बॉडी एक्वायर करते हो, तो आप उसी ब्लिस की स्थिति में, जैसा कि अगना सुत्ता मैंने आपको बताया है, उस ब्लिस की स्थिति में पहुंच जाने को साल्वेशन कहते हैं। और वो आप अपने अंदर ही अपने को पहचान के मेडिटेशन से और अपने कर्म से जो है एक स्पिरिचुअल लीडर के गाइडेंस में अचीव कर सकते हो। इसके लिए आपको किसी एक्सटर्नल रिलीजियस स्पिरिचुअल रिचुअल या और कोई प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, पूजा पाठ एंड ऑल। सो ये साल्वेशन में भी दोनों का फर्क है। Role and status of individual, जैसा मैंने आपको बताया कि जो Brahmanic जो हिंदुइज्म है वो बहुत ज्यादा कम्युनिटेरियन है, क्योंकि वहां पे सोसाइटी को एक कॉस्मिक ऑर्डर का एक इंटीग्रल पार्ट माना जाता है, जैसे सूरज चांद तारे हैं, और वो एक ऑर्गेनिक होल है, जैसे एक हमारा बॉडी होता है, इंडिविजुअल उस ऑर्गेनिक होल का एक मेयर पार्ट है, और ऑर्गेनिक होल तभी चलेगा जब हर इंडिविजुअल अपना धर्म निभाएगा। प्लूटो को याद कीजिए, वो भी यही कहते हैं, और अपना धर्म जो निभाएगा वो उसके जाति से निकल के आता है, और उसकी जाति जो है पिछले कर्म का जो है प्रतिफल होता है। तो ये जो पूरा एक व्यवस्था है और ये जो अरेंजमेंट है वो सोसाइटी का, वो हायरार्किकल होगा। हर सोसाइटी में जो जहां है उसकी एक सोशल स्टेटस है, उस स्टेटस से ही उसकी ड्यूटी और राइट्स जो है तय होते हैं। नीचे जो सोशल स्टेटस में होते हैं उसकी ऑब्लिगेशन होती है हायर के लिए, और जो हायर है उसकी ड्यूटी होती है नीचे को प्रोटेक्ट करना, उसका एक पैटर्न बनना। तो ये जो पूरा सिस्टम था कास्ट सिस्टम का, हायरार्किकल बेस्ड सोशल सिस्टम का, वो जो है एक कम्युनिटेरियन सिस्टम था। इंडिविजुअल उसमें कसमसाता रहता है, उसकी एजेंसी का कोई रोल नहीं होता है। इंडिविजुअल एक तरह का मशीन में जैसे एक कॉग होता है, एक पुर्जा होता है, उस टाइप का उसमें ब्राह्मणिकल में फीलिंग होती है। जो Shramanic है वहां पे इंडिविजुअल के ऑटोनॉमी को ज्यादा वैल्यू दी जाती है, वहां ह्यूमन एजेंसी को ज्यादा तरजीह दी जाती है, क्योंकि वो जो है मानते ही नहीं है कि कोई caste based social hierarchical system हो सकता है, वहां कर्म की प्रधानता है और इसी लाइफ में प्रधानता है। जो इस लाइफ में अच्छा कर्म करेगा, मनसा वाचा कर्मना, उसका इसी लाइफ में जो है अच्छा होगा, भला होगा। और जो साल्वेशन जो है वो इंडिविजुअल के अपने एफर्ट से होता है, ना कि ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म में कि कोई आपको एक्सटर्नल गॉड की महिमा से या एक्सटर्नल लाइट आपको मिलेगा तब आपको जो है स्पिरिचुअलिज्म प्राप्त होगा, ऐसा Shramanic नहीं मानते। ये एक तरह का इंटीरियर रिलीजन है, अपने अंदर झांको, स्व दीपो भव, अपना ही जो है दीपक खुद बनो, सेल्फ इल्यूमिनेशन, ये फीलिंग है इसमें। एक बात यहाँ मैं डिस्क्लेमर दे दूं, मैं कोई प्रकांड पंडित नहीं हूं इन सब थियोलॉजी में कि Brahmanic और Shramanic के जो थॉट हैं, मेरा ध्यान जो है फोकस Political Thought पे है। ये जो मैंने आपको बताया है वॉट एवर मैं समझ पाया हूं, और इसका पर्पस जो आगे के स्लाइड में Political Thought दोनों के समझने के लिए है, उससे अधिक कुछ नहीं। यदि मुझसे इसमें गलती हुई हो तो मैं क्षमा चाहूंगा विद्वानों से जो मुझसे ज्यादा जानते हैं इस बारे में। अब हम दो स्लाइड में Shramanic critic of Brahmanic traditions को समझने की कोशिश करेंगे कि Shramanic जो ट्रेडिशंस है वो किन किन बातों पे वो अपोज करते हैं ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन को। वैसे तो मैंने अभी तक आपको बताया, लेकिन थोड़े और इसको विस्तार में, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपको सेपरेट क्वेश्चन पूछा जा सकता है Shramanic critic of Brahmanic traditions. तो सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया कि वो कास्ट सिस्टम या वर्ण व्यवस्था को रिजेक्ट करते हैं Shramanic ट्रेडिशन, तो उसकी वो क्या क्रिटिक करते हैं, क्या बुराई करते हैं, जरा देखिए। One does not become Brahmin by birth but by purity of heart. Purity of मतलब मन और वचन और कर्म की शुद्धता, प्यूरिटी से कोई जो है ब्राह्मण बनता है, ना कि किसी जाति में जन्म लेने से। ब्राह्मण उसको कहते हैं who has the moral and spiritual qualities, वो वर्चुअस है, and one who is detached and wise, वो बुद्धिमान है और एक तरह का डिटैच्ड है वर्ल्डली अफेयर से। वरना ओनली फंक्शनल सोशल अरेंजमेंट है, कौन क्या कार्य करता है ये जन्म पे आधारित नहीं हो सकता है। सेकंड, उन्होंने कहा कि ह्यूमन स्पेसीज एक है, एक दूसरे से जो है वो इंटरकोर्स कर सकता है, बच्चे पैदा कर सकता है, कोई फिजिकल डिफरेंस नहीं है ह्यूमन स्पेसीज में, कहीं भी कोई रह सकता है, किसी के साथ में जो है वो शादी कर सकता है, विवाह कर सकता है। ऐसे में जो है वर्ण को बांटने का कोई लॉजिकल या फिजिकल या बायोलॉजिकल जो है वो लॉजिक या तर्क नहीं हो सकता है। Different varna originating from different body parts, जो पुरुषाशुक्ता में कहा गया है, वो उसको नकारते हैं कि ब्रह्मा के मुख से जो है ब्राह्मण पैदा होते हैं और जंघाओं से और पैर से, ये बिल्कुल वो नकारते हैं। उनका कहना है कि ये सब फॉल्ट, फॉल्स है, वो लाई है, वो फॉल्सहुड है वेदा का, उसको वो नकार देते हैं।
देन फोर्थ वो कहते हैं कि superiority and entitlement based on caste unjust है, अननेचुरल है। क्या इसका आधार है कि आप किसी कास्ट में जन्म लेते हैं तो आपको सुपीरियर पावर मिल जाता है, इंटाइटलमेंट मिल जाता है? ऐसा कोई लॉजिक नहीं है, ये जस्टिस नहीं है। Anyone irrespective of his caste is capable of moral and spiritual progress. यदि कोई, जैसे कि कबीर दास जी जो जुलाहे होकर के वो इतने बड़े भक्त संत बने कि उनके जो अनुयायी थे वो बहुत हायर कास्ट के जो हिंदू थे। मीराबाई के जो गुरु थे वो एक चमार जाति के हिंदू में थे, रायदास। तो यही ये कहते हैं कि कोई भी मोरल स्पिरिचुअल प्रोग्रेस कर सकता है किसी कास्ट से, इसमें कोई ऐसा ऐसी बात नहीं है कि एक शूद्र में कोई जन्म लिया तो वो पंडित या विद्वान नहीं बन सकता है। Pure lineage of high caste, again वो बायोलॉजी पे जाते हैं कि हाई कास्ट जब कहते हैं कि हम प्योर हैं, तो क्या अपने आप सात जन्म तक जो है सात पुरखों तक आप अपनी प्योरिटी अपने लीनिएज का खो सकते हो? क्योंकि आपको पता है कि महाभारत में भी कई तरह से बच्चे पैदा होते हैं, नियोग से पैदा होते हैं, मतलब कि उस एक्चुअल सेक्स नहीं करके जो है उस तरह की, जैसे अभी सरोगेट मदर से की जाती है उस तरह पुराने व्यवस्था होती थी, लोग अपने कास्ट से अलग कर लेते थे। आपने महाभारत में भी देखा है कि किस किस तरह से जो है वो कभी मत्स्य, मत्स्य जो नारी है उससे बच्चे पैदा हो रहे हैं, कभी जो है सूरज से कहते हैं कि बच्चे पैदा हो रहे हैं, कई कुंती को जिस तरह से कर्ण पैदा हुआ। तो ऐसे में जो है कैसे आप कह सकते हैं कि आपका लीनिएज जो है बिल्कुल प्योर है, आपका ब्लड जो है बिल्कुल प्योर है? तो ये बेकार की बातें हैं, बायोलॉजिकली आप प्योरिटी भी प्रूफ नहीं कर सकते हो कास्ट की, इसीलिए जो है कोई ऐसा कास्ट बेस्ड प्योरिटी रखना गलत है। तो इस इन सब बेसिस पे वो क्रिटिसाइज करते हैं कास्ट सिस्टम को। यदि वैलिडिटी ऑफ वेदा को देखिए कि वेद जो है वो इनफैलिबल है, अल्टीमेट ट्रूथ है, अल्टीमेट नॉलेज है, उसको Shramanic ट्रेडिशन किस किस आधार पे काटते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं। वो कहते हैं कि Vedas are neither eternal nor authoritative. जो Brahmanical Hinduism में कहता है कि वेदा का कोई बिगिनिंग नहीं है, कोई अंत नहीं है, ये किसी आदमी ने नहीं लिखा है, भगवान का वचन है जिसको कि ऋषि मुनियों ने सुना है और सुन के एक जनरेशन दूसरे जनरेशन में वो ट्रांसमिट करते हैं उस नॉलेज को, इसको ये नकारते हैं। उनका कहना है कि वेद जो है वो लगता है किसी इंडिविजुअल ने उसको लिखा है, ऋषि मुनियों ने लिखा है, क्योंकि उसमें स्पेसिफिक पर्सन्स और प्लेसेस का जिक्र है, और चूंकि किसी भी इंडिविजुअल का नॉलेज एक लिमिटेड होता है, इसलिए वेदा का नॉलेज भी जो है इटर्नल नहीं है, वो भी यूनिवर्सल या शाश्वत सत्य नहीं है। Vedas refer to particular person and places, जैसा मैंने आपको बताया, hence could not be said to have no beginning. कोई इटर्निटी इसमें नहीं है, इटर्नल नहीं है, उसका भी एक समय में, पर्टिकुलर समय में लिखा गया है क्योंकि उसमें स्पेसिफिक पर्सन प्लेसेस का जिक्र है। वेदास प्रीच सेक्रीफाइसेस, वायलेंस, मारकाट, मेनी फॉल्टी डॉक्ट्राइन, जैसा कि कि इस ब्रह्मा के इस अंग से ये जाति निकल रही है, and hence can not be regarded authoritative, इसलिए वो ऑथोरिटेटिव हो ही नहीं सकती है क्योंकि उसमें फॉल्ट फॉल्ट फॉल्सहुड भी पढ़ाया गया है। Eternity and stable meaning of words are false. Hinduism में ये माना जाता है, Brahmanical Hinduism में, कि वर्ड जो है उसका मीनिंग जो है वो शाश्वत है, वर्ड का जो उच्चारण है वो एक एक तरह का जो है वो एक ऑरा देता है, वो एक स्टेबल मीनिंग देता है। इन सबको नकारते हैं। आपको मैंने डरीडा पढ़ा है, एक ही वर्ड के अनेकों मीनिंग होते हैं, वर्ड का कोई यूनिवर्सल मीनिंग नहीं होता है, वो अपने ही जो लैंग्वेज है उसके दूसरे वर्ड से तुलना करके ही उसके मीनिंग को आप एक्चुअली समझ सकते हैं। तो इस बेसिस पे उसको काटते हैं। और फाइनली जो है ब्राह्मणिकल हिंदू ने कहा था कि वेद के चांद में जो है मैजिकल पावर है, उसको आप यदि इस तरह से गाएंगे तो उससे जो है बारिश हो सकती है, उससे भला हो सकता है, उससे जो है कॉस्मिक ऑर्डर बना रहता है। तो इन सबको ही नकारते हैं, कहते हैं कि इवन नॉन वैदिक जो मंत्रा होते हैं उसमें बहुत मैजिकल पावर होते हैं। वो इसलिए होते हैं कि उस आदमी का विल, उसकी स्पिरिचुअलिटी जो उसको उच्चारण कर रहा है उससे उसमें एनर्जी आती है उस सेंटेंस में, क्योंकि sound is nothing but energy और उसमें पावर होती है, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। सो इन सब बेसिस पे वो वैलिडिटी ऑफ वेदा को नकारते हैं। फिर अगले स्लाइड में हम लोग और कुछ जो है Shramanic critic of Brahmanic traditions देखेंगे। आइए आगे बढ़े। जैसा मैंने आपको बोला पिछले स्लाइड में हम लोगों ने देखा कि कैसे कास्ट सिस्टम और वैलिडिटी ऑफ वेदा को नकारते हैं Shramanic ट्रेडिशंस में ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म के। यहाँ पे और दो जो जो क्रक्स हैं ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म को, कैसे वो चोट करते हैं Shramanic जो फिलोसफी या ट्रेडिशंस है। फर्स्ट है कि हिरार्किकल सोशल ऑर्डर जो कास्ट बेस्ड है और जो इंडिविजुअल की ऑटोनॉमी कुछ खास रहती नहीं है, वो कसमसासा कसमसाता नजर आता है, उसकी एजेंसी की बहुत अहमियत नहीं है, वो एक mere cog in the wheel नजर आता है ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म में, उसको कैसे काटते हैं। It rejected Brahmanical notion of society as part of cosmic order held by dharma. ये नहीं मानते कि सोसाइटी जो है सूरज चांद तारे की तरह एक कॉस्मिक क्रिएशन है गॉड का जो कि धर्मा से होल्ड किया जाता है। ये कहते हैं कि सोसाइटी जो है ह्यूमन क्रिएशन है, इंडिविजुअल बनाता है सोसाइटी अपने इंटरेस्ट अपने फुलफिल करने के लिए वर्चुअस लाइफ को, इसलिए वर्ण आश्रम धर्म को ये काट देते हैं। It did not accept primacy of society in which individual were mere part of the organic whole. नहीं मानते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, वो कहते हैं कि नो, इंडिविजुअल जो है वो इंपॉर्टेंट है, वो अपने आप में इंड है, वो अपने पर्पस के लिए सोसाइटी बनाता है। It reject social order based on ascriptive, मतलब बर्थ के बेसिस पे जो इंटाइटलमेंट और राइट्स होते हैं उसको नकार देता है, और जो हायरार्की है जो कास्ट बेस्ड सोशल स्टेटस के बेसिस पे उसको बिल्कुल नकार देता है। No, for Shramanic tradition dharma is interior and individual. जैसा मैंने आपको बताया कि स्वतः दीपो भव, मतलब धर्म जो है वो अंदर झांकने के लिए कहता है, अपने अंदर जो आपका गॉडलीनेस है, जो कि नेचर का गॉडलीनेस है, जो कि इटर्निटी, जो नेचर की जो इटर्नल जो फीचर है वो आपके अंदर भी व्याप्त है, उसी से आपको साल्वेशन मिलता है। और इंडिविजुअलिस्टिक है, इंडिविजुअल को खुद मेहनत करनी पड़ती है, श्रम करना पड़ता है साल्वेशन के लिए, कोई आपको हाथ पकड़ के नहीं कर देगा, केवल आपको एक स्पिरिचुअल गुरु का डायरेक्शन मिलता है, एक्सर्शन आपको खुद करनी है। तो ये इंटीरियर है, इंडिविजुअलिस्टिक है।
Each human has equal worth and social status should be function of one's karma and not birth. जो आप कर्म करते हैं इसी जन्म में, वो आपके स्टेटस को डिटरमिन करना चाहिए, ना कि जन्म, जो कि मतलब एक तरह का एक्सीडेंट है, तो उसको, उस पर आपका जो है स्टेटस बेस्ड नहीं होना चाहिए, इसको रिजेक्ट करते हैं। Then finally belief in God जो है या डिविनिटी, उसको भी एक तरह से नकारते हैं Shramanic ट्रेडिशन में। वैसे वो नास्तिक नहीं है, आपको सुनने में लगा कि गॉड को यदि कोई नकार दिया तो नास्तिक है, उसमें भी कई चीजें वो मानते हैं, जैसे कि जो मोरल लॉ है वो यूनिवर्सल है, जो नेचर का जो लॉ है उसमें मोरलिटी इथिक्स जो है वो गॉडली जैसी है, लेकिन वो Brahminical Hinduism का जैसा साकार गॉड है, कोई एक पर्सनल गॉड जो कि ओमनीसिएंट ओमनीपोटेंट है, जिसकी सारी रचना वर्ल्ड है, उसको वो नकारते हैं। So they reject creation of world by some supreme primal person God. नहीं, ये नहीं मानते हैं। उनका मानना है कि हम सब नेचर के क्रिएशन है जो कि एक मोरल लॉ को भी होल्ड करता है। God cannot be perceived by human और नेचुरल अरेंजमेंट। इसका वो कॉरली कहते हैं कि गॉड को कैसे आप परसीव कीजिएगा, नेचर में हम सब कुछ को परसीव कर सकते हैं, धूप, बरसात, हवा जिसको नहीं भी देखते हैं, सुख दुख, पत्ते का मुरझाना, लेकिन हम गॉड को कैसे परसीव करें? कोई नेचुरल अरेंजमेंट में दिखता नहीं है कि कोई एक पर्सनल गॉड है जो कि सब कुछ क्रिएट कर रहा है। Knowledge attributed to God is not something previously unknown to human. जो भी हम बोलते हैं कि गॉड ये जानता है, वो सब हम कहते हैं, इसका मतलब ह्यूमन भी जानता है, तो कुछ भी ऐसा हम नहीं कहते हैं जो कि गॉड जानता है और हम नहीं जानते हैं। There is per, there is perfect mind working to cause and hold laws of nature. ये जो Brahminical Hinduism का मानना है कि एक परफेक्ट पर्सनल प्राइमल पर्सन है जो कि सबसे अधिक जानता है और उसी के कॉज से जो है लॉ ऑफ नेचर चलता है, वही चला रहा है, इसको ये बिल्कुल नकार देते हैं। ये कहते हैं ये कोई इस टाइप का लगता ही नहीं है कि कोई एक ऐसा एक पर्सनल नॉलेज हो सकता है जो कि लॉ ऑफ नेचर से भी ऊपर है और वो उसको बनाता है। सभी कुछ जो है नेचर का क्रिएशन है। इवन यदि हम गॉड की, की कल्पना करते हैं तो वो भी जो है नेचर के क्रिएशन हमारे कल्पना में है। Nothing can be beyond human reason, rationality and perceptibility, not even God. वही बात कि कुछ भी जो है जो हमें तर्क से हम समझ नहीं सकते हैं, जो हमारे बुद्धि में नहीं समाता है, जो लॉजिकली हम जिसको परसीव नहीं कर सकते हैं, वो, वो कुछ वो है नहीं, वो हमारी कल्पना है, तो उस टाइप को वो गॉड को मानते हैं। Religious scriptures may be revealed by supreme spiritual person. वो कहते हैं कि वेदा को क्यों गॉड का रिवीलेशन होना है, जैसे बुद्धा गॉड नहीं थे लेकिन वो गॉडली पर्सन थे, वो सुप्रीम स्पिरिचुअल पर्सन थे, वो भी जो है वो रिवील कर सकते हैं और उसके बेसिस पे जो है जो स्क्रिप्चर बनता है वो भी उतना ही होली है जितना वेदा है, और वो भी जो है ट्रू नॉलेज माना जा सकता है। लेकिन उस आदमी को जो है सुप्रीम नॉलेज होना चाहिए, पीटी होनी चाहिए, कंपैशन होना चाहिए, उसका हृदय जो है वो जो सबके लिए दया से करुणा से भरा होना चाहिए, purity of heart and mind होना चाहिए उस आदमी का, और वो ओमनिसिएंट जैसा होना चाहिए। तो उसकी जो वाणी है वो भी जो है प्योर है, वो भी स्क्रिप्चर में आ सकती है, जो कि हिंदुइज्म जैनिज्म में माना जाता है। The omniscient human teacher can be the religious saviour. यहाँ पे देखिए, ये सेवियर से मना नहीं करते हैं। जैसे हमारे लिए हिंदुइज्म में मान लीजिए गॉड है कि हमें हर दुख से बचा लेगा, हम मुसीबत में हैं तो हमको बचा लेगा, वैसे ही बुद्धिज्म में जैनिज्म में जो है महावीरा बचा लेगा, गौतम बुद्ध या बोधिसत्व बचा लेंगे, रिलीजियस सेवियर हो सकता है। गॉड उसके लिए उसको God as a personal creator होने की जरूरत नहीं है, ये उसको नकारते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये आस्तिक और नास्तिक में आप इसको नहीं बांट सकते हैं, इसमें भी बहुत सारे आस्तिक तत्व हैं, लेकिन उस तरह का नहीं है जैसा कि ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म में है। इस स्लाइड में हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि जो Political Thought है Brahmanic एंड Shramanic, उसमें कॉमन क्या है। फिर अगले हम स्लाइड में, दो स्लाइड में देखने की कोशिश करेंगे डिफरेंस क्या है। यदि हम कॉमन देखें जो कि हिंदू Political Thought में एक सिंथेसिस के वे में आती है और दोनों ही ट्रेडिशन में लगभग कॉमन है, वो ये है कि जो पॉलिटिक्स है वो इंटरप्ले है दंड और धर्म का। दंड मतलब या दंड नीति जो है, इसका मतलब होता है art of governance, state craft जो है उसको आप समझ सकते हैं दंड नीति। और जो धर्म है वो यूनिवर्सल मोरल लॉ है, राइटियसनेस है, ड्यूटी है, मतलब कि जो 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 होल्ड कर रहा है पूरे पृथ्वी को, पूरे सोलर सिस्टम को, जिसके चलते ये कॉस्मिक ऑर्डर बना हुआ है, वो धर्म है हिंदुइज्म के अनुसार। तो ये ट्विन फीचर्स हैं पॉलिटिकल लाइफ के। जैसे कि आप यदि बुद्धिज्म में देखिएगा तो वहां पे डंडा को वो अना कहते हैं, धम्मा जो है वो धर्म में हो जाता है। दोनों में थोड़ा डिफरेंस है जो मैंने आपको बताया भी है। इसके अलावा दूसरा ये है कि दंड और धर्म कितना सेपरेट है ये थोड़ा अलग अलग है। जैसे आप ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म में देखेंगे तो ये दोनों में काफी घालमेल है, बहुत ज्यादा मिक्स है दंड और धर्म। लेकिन बुद्धिज्म में इसकी सेपरेशन करने की कोशिश की गई है under the two wheel theory. वो कहते हैं कि अना और धम्मा को जितना सेपरेट रखो। जैसे आप एग्जाम्पल लीजिए, एक राजा है, वो अपने राज्य को बचाने के लिए उसको हत्या करना पड़ता है, स्पाई जासूस भेजने पड़ते हैं, क्रुएलिटी करनी पड़ती है, वायलेंस करना पड़ता है, तो इसको कैसे धर्म माना जाए? तो यहाँ पे जो ये कंफ्लिक्ट जो होता है धर्म में और दंड में, उसको सेपरेट करने की काफी कोशिश दोनों फिलॉसफी में की गई है। ब्राह्मणिकल में थोड़ी कम है वो सेपरेशन और बुद्धिज्म या अदर Shramanic में ज्यादा है। Then second जो दोनों में कॉमन है वो ये है कि धर्म या धम्मा जो है वो अर्थ या दंड से ऊपर है। मतलब हिरार्की में यदि आप देखिएगा तो धर्म जो है वो एंड है, जो दंड है वो मीन्स है, मतलब एक राजकाज चलाने के लिए राजा को पनिशमेंट का सहारा लेना पड़ता है, फोर्स का सहारा लेना पड़ता है, केवल इसलिए कि धर्म का पालन हो। तो एंड क्या है, एम क्या है, गोल क्या है, धर्म। और उसका मायने क्या है, मीन्स क्या है, साधन क्या है, वो है दंड। इसके अलावा जो मोनार्क है उसकी अटमोस्ट ड्यूटी जो है वो to maintain and uphold dharma है। धर्म को बचाए रखना, सभी लोग धर्म का पालन करें, समाज धर्म के अनुसार से चले, ये बनाए रखना सोशल ऑर्डर धर्म के अनुसार, ये राजा की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। ये दोनों में कॉमन है। थर्ड जो कॉमनलिटी मुझे समझ में आया कि मोनार्की या kingship was the most acceptable form of rule. ये एक बुद्धिज्म में मैंने आपको बताया भी कि बहुत विचित्र है कि बुद्धिज्म खुद एक रिपब्लिकन सिस्टम से निकला, गण से निकला, संघा से निकला, जो कि जिसको कि शाक्य गण बोलते हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने मोनार्की को ही सबसे एक्सेप्टेबल फॉर्म ऑफ रूल माना। और ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म में तो है ही, तो उसमें रिपब्लिकन फॉर्म जो है बहुत पीछे छूट गया। चौथा जो दोनों में कॉमनलिटी है वो ये है कि किंगशिप और मोनार्की जो है उसकी सोवरेनिटी लिमिटेड है, अनलिमिटेड सॉवरेनिटी नहीं है। It is very different from western political thought, जहां की राजा को बिल्कुल एब्सोल्यूट सॉवरेनिटी दी जाती है, even as late as Hobbes के थॉट में जहां लेवाइथन का कॉन्सेप्ट है। Both Hindu Brahminical Hinduism and Shramanic Hinduism में या Shramanic ट्रेडिशंस में जो किंग है उसकी सॉवरेनिटी लिमिटेड है, उसको धर्म के अनुसार से चलना है, उस पे भी राजधर्म लागू होता है। यदि किंग धर्म से भ्रष्ट हो जाए, अलग हो जाए, तो उसको मार भी दिया जा सकता है। और अल्टीमेट सॉवरेनिटी जो है वो पीपल में लाई करती है, और धम्मा या धर्म जो है वो सॉवरेन है even over the monarchy. And another जो एक कॉमन Political Thought है वो है कि दोनों ही जो ट्रेडिशन है वो प्लूरलिस्ट प्लूरलिस्ट है। प्लूरलिस्ट होने का मतलब क्या है कि किंग जो है वही एक सेंटर ऑफ पावर नहीं है जो कि उसके अंडर में कोई बिल्कुल नहीं है, केवल एक सेंटर ऑफ पावर है। वहां पे कास्ट की ऑटोनॉमी है, कास्ट का अपना पंचायत चलता है तो उसकी अपनी पॉलिटिकल ऑटोनॉमी है। कास्ट की जो गिल्ड्स हैं, जैसे कोई कपड़ा बुनने वाले का गिल्ड है या कोई लुहार का गिल्ड है, उसकी भी अपनी ऑटोनॉमी, अपना रूल रेगुलेशन बनाते हैं जो किंगशिप या स्टेट से बहुत अलग है। ट्रेडर, मर्चेंट और आर्टिजन का अपना गिल्ड है, वो भी बहुत सेपरेट है। तो इस तरह के जो ट्रेड कम, कम्युनिटीज बनते हैं या अलग अलग टाइप की कम्युनिटीज हैं, फॉरेनर्स अपनी अलग कम्युनिटी बनाते हैं, जो ट्राइबल्स हैं उनकी अलग कम्युनिटी है, तो ये सब जो हैं वो सेंटर ऑफ पावर हैं, उनको अपनी अपनी ऑटोनॉमी है, तो सबकी रिलेटिव ऑटोनॉमी है और किंग भी उसका एक पार्ट है, एब्सोल्यूट ऑटोनॉमी किंग की या सोवरेंटी नहीं है। तो प्लूरलिस्ट जो है पॉलिटिकल अरेंजमेंट दोनों जो है एक्सेप्ट करते हैं। और फाइनल यदि हम देखें तो कहीं ना कहीं दोनों ही जो ट्रेडिशंस हैं वो किंग को एक तरह से डिविनिटी से जोड़ते हैं या उसमें डिवाइन फीचर्स जो है देखने लगते हैं। बुद्धिज्म जो है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट की बात तो करता है, लेकिन वो जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है किंगशिप के उनकी थॉट, वैसे उसे फाइनली वो जो है वो पहले तो वो बोलते हैं कि वो महासमत्ता है, मतलब वो इलेक्टेड किंग है, बाद में उसको जो है खतिया बोलने लगते हैं और बाद में उसको जो है चक्रवर्ती सम्राट कहने लगते हैं और फाइनली वो बोधिसत्व बन जाता है। मतलब एक तरह का फिलोसोफर किंग जो कि स्पिरिचुअल भी जो हाईएस्ट जो स्टेशन में है और जो टेम्पोरल भी, एक तरह का अकबर जैसा है कि स्पिरिचुअल और टेम्पोरल सॉवरेंटी दोनों ही एक आदमी में निहित हो जाती है, तो वो भी गॉड लाइक किंग हो जाता है। तो और Brahminical Hinduism में तो शुरू से ही है डिवाइन ओरिजिन ऑफ किंगशिप है, तो दोनों ही कहीं ना कहीं किंगशिप में डिविनिटी जो है वो देखने लगते हैं। So these are the common political thought in Brahmanic and Shramanic traditions. अब हम कंट्रास्ट करते हैं, वहां हमने कॉमनलिटी देखी, अब हम देखते हैं कि Brahmanic और Shramanic Political Thought में डिफरेंसेस क्या हैं। इसमें अधिकतर मैंने अगेन बुद्धिज्म से लिया है, आप इसको Shramanic मान सकते हैं। ब्राह्मणिकल Political Thought में देखिए तो जैसा मैंने आपको बताया कि डिवाइन ओरिजिन ऑफ किंगशिप और स्टेट को माना जाता है। किंग जो है गॉड लाइक है, गॉड की उस, वो विजिबल रिप्रेजेंटेटिव है गॉड का, ये विजिबल सिंबल है, उसमें गॉडली जो है फीचर्स हैं, गॉड के उसमें तत्व भी माने जाते हैं। तो एक तरह का king had a cosmic and divine role, मतलब एक, एक इसका उसका जो है ना एक ब्रह्मांडीय रोल है, कॉस्मिक रोल है, वो इनकारनेशन है गॉड का और विजुअल सिंबल ऑफ गॉड है। यहाँ Shramanic Political Thought में इसको पूरी तरह नकारते हैं। किंगशिप या गवर्नमेंट एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, किंग जो है पीपल का सर्वेंट है जिसके लिए उसको टैक्स दिया जाता है एज ए कंपनसेशन। कोई डिवाइन इंटरवेंशन नहीं है स्टेट के फॉर्मेशन में, ये पीपल जो है खुद बनाते हैं स्टेट और खुद जो है अपना किंग जो है चूज करते हैं एक तरह का, और इसमें नथिंग डिवाइन अबाउट किंगशिप, कोई डिविनिटी नहीं है। King is merely a best among equal, इसको बोलते हैं प्राइमस इंटर पेरेस, मतलब जो सबसे विशिष्ट व्यक्ति है हम एक ग्रुप में से वो किंग चुना जाता है। सेकंड यदि हम देखें तो ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म जो है वो बहुत ज्यादा Political Thought जो है बहुत ज्यादा रिलीजियस या थियोलॉजिकल है, जहां किंगशिप और स्टेट जो है वो इंटरवेंशन ऑफ गॉड माना जाता है कि गॉड ने उसको क्रिएट किया है जो कि धर्म के अनुसार चलना चाहिए, जबकि यहाँ पे Political Thought बहुत ज्यादा ह्यूमनिस्ट है। स्टेट और kingship is a human institution, an institution created of the people, by the people and for the people. Third यदि हम देखें तो पूरा जो सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट है ब्राह्मणिकल में वो हिरार्किकल है, एस्क्रिप्टिव है, मतलब जन्म पे आधारित इंटाइटलमेंट है। आप कहाँ जन्म लेते हैं कास्ट में उससे आपकी जो राइट्स इंटाइटलमेंट तय होती है, उसको एस्क्रिप्टिवनेस कहा जाता है, तो एस्क्रिप्टिव है। और status, status based socio political order है, जबकि यहाँ पे जो है स्टेट को मेंटेन करना है equality, promote social justice, benevolent welfare state. तो यहाँ पे काफी इगैलिटेरियनिज्म है against the hierarchic socio-political arrangement of Brahminical Hinduism.
स्टेट जो है ब्राह्मणिकल में वर्ण व्यवस्था को मेंटेन करना उसकी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है, जबकि ऐसी कोई ज़िम्मेदारी जो है Shramanic Political Thought में नहीं दी जाती है किंगशिप या स्टेट को। एंड यहाँ पे एक आपको समझ में आना चाहिए कि ये पूरी चूँकि धर्म पे आधारित है, समाज जो है एक पर्टिकुलर वे में चलना चाहिए, तो स्टेटस को मेंटेन करने की बात होती है ब्राह्मणिकल में। चेंज को यहाँ पे बहुत ग्रेजुअल माना जाता है, कंजर्वेटिव है, जैसा कंजर्वेटिव होना चाहिए। ये जो है थोड़ा सा रेडिकल है, ये चेंज को एक्सेप्ट करते हैं और थोड़ा सा एक तरह का रिएक्शनरी काइंड ऑफ थॉट है Political Thought Shramanic में। देन uh, कोई सेपरेशन जो धर्म और डंडा का जो मैंने आपको बोला, या धर्म और पॉलिटिक्स का, वो सेपरेशन बहुत डाइल्यूटेड है Brahmanic में, घालमेल है, एक दूसरे से मिला हुआ है। लेकिन यहाँ मतलब ऑटोनॉमी नहीं है पॉलिटिक्स की। पॉलिटिक्स जो है एक मेयर एडजंक्ट है एक सोशियो रिलीजियस ऑर्डर का। समाज जो है धर्म के अनुसार चल रहा है, राजा जो है अपना धर्म फॉलो कर रहा है, प्रजा अपना धर्म फॉलो कर रही है, हर व्यक्ति धर्म के अनुसार चल रहा है और उसमें पॉलिटिक्स की कोई खास रोल ही नहीं दिखती है, राजा का कोई खास जो है दंड नीति ही नहीं दिखता है। इनफैक्ट कोई लेजिस्लेशन की जरूरत नहीं है, पनिशमेंट भी तभी केवल जब धर्म से कोई डिगता है। तो वहां पे काफी पॉलिटिक्स जो है ऑटोनोमस नहीं दिखता है। लेकिन Shramanic में पॉलिटिक्स जो है थोड़ा ऑटोनोमस हो जाता है। टू व्हील थ्योरी जैसे बुद्धिज्म में है, क्लियर सेपरेशन जो है अना, जिसको कि आप डंडा समझ सकते हैं, कमांड और धमा जो राइटियसनेस, दोनों में जो है अलग अलग हो जाती है और किंग अपने डोमेन में टेम्पोरल हो जाता है, संघ जो है बुद्धिज्म का वो स्पिरिचुअल डोमेन में ऑटोनोमस होता है। एंड फाइनली यदि हम देखें तो जो Brahmanic जो पॉलिटिकल अरेंजमेंट था वो उसका जो कोर था वो ब्राह्मण क्षत्रिय अलायंस था। ब्राह्मण जो है धम्मा या धर्म को संभालते हैं, क्षत्रिय जो है दंड नीति का आ, को संभालते हैं और दोनों मिल करके जो है एक तरह का वर्चस्व स्थापित करते हैं, रूल करते हैं बाकी वैश्या, शूद्रा एंड अदर्स को। और यहाँ पे इनसिग्निफिकेंट रोल था वैश्यास के लिए, शूद्रा के लिए और वुमेन के लिए भी। लेकिन Shramanic Political Thought ने जो पॉलिटिकल अरेंजमेंट है उसका कोर को चेंज कर दिया। उन्होंने ब्राह्मण क्षत्रिय अलायंस को जो है क्षत्रिय वैश्या अलायंस से बदल दिया। अब क्षत्रिय का रोल यहाँ पे जो है वो सुप्रीम हो गया ब्राह्मणा के बदले और वैश्या उसका जो है सपोर्टर हो गया। तो इसमें वैश्य का रोल काफी बढ़ गया। इवन शूद्रा उसमें बिग नंबर में उसके पार्टिसिपेंट बने और वुमेन को भी उन्होंने अपने फोल्ड में लिया, तो वो काफी ज्यादा इंक्लूसिव बन गया। So these were the difference between the political thoughts of Brahmanic and Shramanic traditions. Finally dear student, let us sum up, recapitulate करें, फिर से एक बार हम इसको देखने की कोशिश करें कुछ मेन पॉइंट्स को। Shramanic ट्रेडिशन जिसमें कि Buddhism, Jainism, Ajivika, Lokayukta, Bhakti and many others, yoga और सिद्धा, तांत्रिक सभी आते हैं।
They arose as reactions और as a reformation to Brahmanical traditions of caste system, ritualism, hierarchical socio-political arrangement, and pompousness and external formalizations and pretensions of the institutionalized religion. एक तरह के उसके रिएक्शन में ये उठ के खड़ा हुआ था, जिसमें से बुद्धिज्म, जैनिज्म तो एक सेपरेट रिलीजन भी बन गए। They were heterodox. Heterodox मतलब क्या है? जो ऑर्थोडॉक्स से अलग है। ऑर्थोडॉक्स क्या हो गया? Brahminical Hinduism, और ये हेट्रोडॉक्स हो गया उसके अपोजिशन में, unconventional. They were heterodox and rejected rigid caste system, वर्ण व्यवस्था को इन्होंने रिजेक्ट किया, वैलिडिटी ऑफ वेदा को इन्होंने रिजेक्ट किया, हम लोगों ने देखा, एंड बिलीफ इन गॉड, जो एक साकार भगवान है उसको भी उन्होंने नकारा as personal creator of the world. उनके अनुसार से कोई ऐसा पर्सन, प्राइमल पर्सन नहीं है जिसने कि वर्ल्ड की रचना की है। Political thought of Shramanic traditions were much in common with Brahmanical tradition. हम लोगों ने एक स्लाइड में देखा कि कैसे दोनों में Political Thought बहुत मिलते जुलते हैं। For both politics was interplay of dand and dharma. हम लोगों ने देखा कि दंड और धर्म का इंटरप्ले है politics. Monarchy was the most common rule. King was to uphold dharma and had limited sovereignty. Both were pluralist in their political arrangement. हमने देखा कैसे उसमें रिलेटिव ऑटोनॉमी कास्ट की है, गिल्ड्स की है, merchant and artisan and traders associations की है, इवन जो फॉरेनर्स हैं उनकी अपनी एसोसिएशन है, अपनी कम्युनिटी है। तो राजा जो है वो एक पार्ट है, लेकिन पॉलिटिकल जो व्यवस्था है वो प्लूरल है, सबको अपनी अपनी रिलेटिव ऑटोनॉमी है। But unlike Brahmanical political thought, बहुत सारे डिफरेंस भी थे Shramanic Political Thought में। वो क्या थे? दे रिजेक्टेड डिवाइन ओरिजिन और divinity of the king, king's duty to maintain birth based hierarchical social order. नहीं, इनका कहना था नहीं, किंग का कोई ड्यूटी नहीं है कि वो धर्म को मेंटेन करे, वर्ण व्यवस्था धर्म को मेंटेन करे, नो, उसका जो काम है वो पनिशमेंट, मतलब कि कमांड, माने कि दंड, यानी सोशल ऑर्डर मेंटेन करना है, इक्वलिटी मेंटेन करना है, राजकाज की व्यवस्था करनी है जो धर्म से सेपरेट है। सुपीरियरिटी ऑफ ब्राह्मणा को भी इन्होंने नकार दिया। इन्होंने एक अलग अलायंस ही बनाया जो क्षत्रिय वैश्य अलायंस था, unlike Brahmana and Kshatriya alliances of Brahminical political arrangement. And जो यहाँ इंडिविजुअल को जो अंडरमाइन किया जाता था सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट में ब्राह्मणिकल व्यवस्था में, उसको इन्होंने जो है एस्टैब्लिश किया, ह्यूमन एजेंसीज को ऊपर लेकर के आए। Thus what we call Hindu political thought is a kind of syncretic political thought. एक तरह का सिंथेसिस है between synthesis of both Brahmanic and Shramanic traditions. ये दोनों मिल करके जो है हिंदू Political Thought बनाते हैं before Islam came into India in 8th century. उसके बाद तो एक और अलग syncretism जो है उभर के आती है, जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी से शुरू होती है और मुगल काल तक चलती है, जिसमें कि इस्लामिक ट्रेडिशंस उसके भी अलग अलग फ्लेवर इंडिया में आते हैं। हम लोगों ने बरनी और फजल का देखा और वो फिर हिंदुइज्म के साथ मिलकर एक सिंक्रेटिक ट्रेडिशन बनाते हैं, जिसको कि अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। But before that Shramanic and Brahminical political thought ने हिंदू Political Thought को एक सिंक्रेटिक रूप दिया, जिसको हम लोगों ने इस वीडियो में देखा। फाइनली जो है पास्ट ईयर्स जो क्वेश्चन आए हैं इस टॉपिक पे मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से लिए हैं, हर यूनिवर्सिटी में इस टाइप के क्वेश्चन आते होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है discuss Shramanic critique of Brahmanic traditions, ये हम लोगों ने डिटेल में देखा। Compare the Brahmanic and Shramanic traditions of ancient India, यहाँ पे भी हमने डिटेल में देखा। हमने ना केवल उनके स्पिरिचुअल या रिलीजियस जो ट्रेडिशंस हैं उसको देखा, सोशियो रिलीजियस, लेकिन हम लोगों ने पॉलिटिकल जो थॉट है वो भी कितना कॉमन और कितना अलग है वो दोनों ट्रेडिशंस में देखा। नोट पूछे जाते हैं Shramanic ट्रेडिशंस पे, Syncretism पे जिसमें मैंने लास्ट स्लाइड में काफी कुछ कहा, और Brahmanic ट्रेडिशन पे। तो मुझे आशा है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी प्रकार के क्वेश्चन का जो है वो आंसर लिख सकते हैं university एग्जामिनेशंस में। डियर स्टूडेंट्स, ये कुछ रेफरेंसेज है जो मैंने लिए हैं, केवल कुछ ही मैं यहाँ दे पाया हूँ, इसके अलावा भी काफी जगह से मैंने देखा है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट आपके रेफरेंस के लिए you can also use them. And thanks for watching. Like करें, शेयर करें, सबसे इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब करें, ढेर सारे कमेंट करें, मुझसे क्वेश्चन पूछें और ईमेल करें जो मुझे अब काफी ज्यादा मिल रहे हैं। And be safe, keep safe, bye.